कर्म एक ऐसा रिश्टोरेंट है जहां ओर्डर देने की ज़रुवत नहीं है हमें वही मिलता है जो हमने पगाया है सभी को सुख देने की छमता भले ही आपके हाथ में नो हो इन तू किसी को दुख नो पहुँचे यह तो आपके हाथ में ही है सारा जहां है उसका जो मुश्कुराना सीख ले रौसनी है उसकी जो समा जलाना सीख ले हर गली में है मंदिर हर राह में मस्जिद है पर इस्वर है उसका जो सर जुकाना सीख ले उनके साथ जरूर रहो जिनका वक्त खराब है और उनका साथ छोड़ दो जिनकी नियत खराब है कभी भी किसी जरूरत मंद को अपनी चोखट पर जरील मत कीजिए क्योंकि उपर वाला कटोड़ा बदलने में देर नहीं करता कर्म के पास नो कागज है नो किताब है फिर भी सारे जगत का हिसाब है रिष्टे हो या रास्ते जब तक ठोकर नहीं लगती है तब तक अपनी सही जगा का ज्यान नहीं हो पाता है हर किसी से अपनी तुलना मत कीजिए क्योंकि केवल रंग एक जैसा हो जाने से सोने और पीतल का मुल्य एक जैसा नहीं हो जाता है तोरा गुरूर भी जरूरी है जीने के लिए ज्यादा जुपकर मिलो तो दुनिया पीट का पायदान बना देती है सब्दों की ताकत को कम मत आकिये साहब को की छोटा सा हाँ और छोटा सा ना पुरी जिन्दगी बदल देता है कड़वा तो लगेगा पर हकीकत है दोस्त आज के दोड़ में लोग आउकाद देखकर ही तालुक रखते हैं घमंड के अंदर बुड़ी बात यह होती है कि वो आपको कभी महसूस नहीं होने देगा कि आप गलत हो जब अपने ही सामिल होते हैं दुस्मनों की चाल में तो फिर सेर भी फस जाता है उट्टो के बिछाए जाल में बहुत बार हम धागे ही इतने कमजोर चुन लेते हैं कि पूरी जिंदगी ही गाट बांधने में गुजर जाती हैं पैर में लगने वाली चोट संभल कर चलना सिखाती हैं और मन में लगने वाली चोट संभल कर जीना सिखाती हैं आखे तो सब की एक जैसी ही होती है, पर सब का देखने का अंदाज अलग-अलग होता है। एक बात हमेशा याद रखना, अगर कर्म अच्छे होंगे, तो हमेशा याद रहोगे। दिलों में भी, लबजों में भी, और दुआओं में भी। इज्जत किसी इंसान की नहीं होती, जरूरत की होती है। जरूरत खत्म, इज्जत खत्म, यही दुनिया का सच है। याद रखना, अगर बुड़े लोग सिर्फ समझाने से समझ जाते, तो बासुडी बजाने वाला कभी महाभारत नहीं होने देता। पैसों में बहुत गर्मी होती है, और सब से पहले यह रिष्टे जलाकर राख कर देता है। सच सूरज की तरह होता है, आप उस पर कुछ देर तक ही परदा डाल सकते हैं, पर वा कहीं नहीं जाने वाला होता। मुशीबत आये तो ये मत सोचना की अब कौन काम आएगा, बलकि ये देखना अब कौन साथ छोड़ कर जाएगा। किस्मत से फैसले नहीं बदलते, लेकिन फैसले से एक दिन किस्मत जरूर बदल जाती है। घरोसा रखे, हम जब कहीं किसी का अच्छा कर रहे होते हैं, वह हमारे लिए भी कहीं कुछ अच्छा हो रहा होता है। सब को गिला है, बहुत कम मिला है, जरा सोचिए जितना आपको मिला है, उतना कितनों को मिला है। आपके खिलाप होने वाली बातों को खामोसी से सुन लीजिए, यकीन मानिए वक्त उसका बहतर जवाब देगा। खुशी के लिए काम करोगे तो खुशी नहीं मिलेगी, लेकिन खुश होकर काम करोगे तो खुशी जरूर मिलेगी। रुत्बा हमेशा बरकरार रखिये जनाब, उजारने वाले दिन या रात नहीं देखते। अगर आस्मान वाले से आपके रिष्टे मजबूत है, तो जमीन वाले आपका कुछ नहीं विगार सकते। घर में अगर कोई बूढा है, तो उसे भार की बजाए भागे समझे, क्योंकि बूढा पेड फल दे या ना दे, पर छाया जरूर देता है। जिस ब्यक्ति को आपके रिष्टे की कदर नहीं है, उसके साथ खड़े होने से अकेले खरार आना अच्छा है। लाजे में बज्जुवानी चेहरे पर नकाब लिये फिरते हैं, जिनके खुद के बही खाते बिगड़े हैं, वह मेरा हिसाब लिये फिरते हैं। लोगों ने बदलने में मौसम, वक्त और गिर्गिट सब को पीछे छोड़ दिया हैं, न जाने फिर भी गिर्गिट ही क्यों बदनाम हैं। आज कल दिखावे का दोड़ चल रहा है, इसलिए लोग खुश रहने की बजाए अपनी खुशी भी दिखाने में लगे हैं। पहले लोग मरते थे और आत्मा भटकती थी, अब आत्मा ही मर गई हैं और लोग भटक रहे हैं। लोगों का क्या? चाई में मक्ठी गिरे तो चाई फेकता है और घी में गिरे तो मक्ठी फेकता है। हर बात दिल पे लगाओगे तो रोते रह जाओगे, जो जैसा है उसके साथ वैसा बनना सीखो, जहर में भी इतना जहर नहीं होता, जितना कुछ लोग दूसरों के लिए अपने दिल में रखते हैं, मीठा सहथ बनाने वाली मदमक्खी भी डंक मार सकती हैं, इसलिए होसियार है, बहुत मीठा बोलने वाले भी सिर्फ हनी नहीं, हनी भी दे सकते हैं